हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyourlife में। तो अभी हमारा चल रहा है edu teria के बुक से करंट अफेयर, जो करंट अफेयर हमारा वार्षिकांक है और यह पूरे एक साल का करंट अफेयर है। तो इसे हमने टॉपिक वाइज कंप्लीट करा दिया था और इसका अभी हमारा prectice set चल रहा है। तो आज इसका prectice set हम ग्यारह करेंगे और इसके साथ साथ हम लोग अभी प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम फोर जो आया है bihar droga के लिए prectice set, उसे भी लेके चल रहे हैं। पर डे हम एक prectice set अपने telegram channel पे डालते हैं जिसे आप लोग बनाते हैं और उसका हम डिस्कशन अगले डे वीडियो के माध्यम से डालते हैं, तो उसे भी आप लोग देखें। और वीडियो अगर पसंद आए तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है हमारा कि मिस वर्ल्ड अमेरिका दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला, अमेरिकी महिला हाल ही में कौन बनी है? तो मिस वर्ल्ड अमेरिका दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय अमेरिकी महिला जो बनी है श्री सैनी बनी है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। मिस वर्ल्ड अमेरिका दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय अमेरिकी महिला श्री सैनी बनी है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई की शुरुआत की गई है? तो भारत के बेंगलुरु शहर में देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई की शुरुआत की गई है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है कि अगस्त दो हज़ार इक्कीस में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चेन्नई में किस अपतटीय गश्ती पोत को भारतीय नौसेना में कमीशन किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी विग्रह हो जाएगा। अगस्त दो हज़ार इक्कीस में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चेन्नई में विग्रह अपतटीय गश्ती पोत को भारतीय नौसेना में कमीशन किया है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश ग्रीन स्टील का निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो स्वीडन जो है वो ग्रीन स्टील का निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। ग्रीन स्टील का निर्माण करने वाला देश स्वीडन बना है। ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अफगानिस्तान में तालिबान संकट को देखते हुए भारत द्वारा अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से बाहर निकालने के लिए किस मिशन की शुरुआत की गई है? तो ऑपरेशन देवी शक्ति। ये हम आपको ट्रिक के माध्यम से भी बताए थे। अफगानिस्तान में तालिबान संकट को देखते हुए भारत द्वारा अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से बाहर निकालने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति मिशन की शुरुआत की गई है। ऑप्शन सी होगा सही आंसर। अगला है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित सिनेमा हॉल का उद्घाटन किया गया है? तो इसका सही आंसर है लद्दाख में। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित सिनेमा हॉल का उद्घाटन किया गया है। ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट दो हज़ार इक्कीस के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट दो हज़ार इक्कीस का पुरुष एकल खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर, नोवाक जोकोविच। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इकोनॉमी इंटेलिजेंस यूनिट EIU द्वारा जारी सुरक्षित शहर सूचकांक 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो कथन सही नहीं है ये पूछा जा रहा है, निगेटिव सेंटेंस है। तो देखते हैं, इस सूचकांक में कोपेनहेगन को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है और भारत के शहर नई दिल्ली को पचासवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन बी हो जाएगा, केवल दो सही है। भारत के शहर नई दिल्ली को पचासवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पुणे स्थित सेना खेल संस्थान, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पुणे स्थित सेन, सेना खेल संस्थान का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो सेना खेल संस्थान का नाम बदलकर रखने की नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा है, जो जैवलिन थ्रो से संबंधित खिलाड़ी हैं। भाला फेंक में अभी इन्हें पद, कांस्य पदक मिला है, गोल्ड मेडल मिला है। ऑप्शन ए का नीरज चोपड़ा को कौन सा मेडल मिला है? गोल्ड मेडल मिला है और यह जो है जैवलिन थ्रो से हैं। अगला क्वेश्चन है दस नंबर की हाल ही में हड़प्पा काल के किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? तो हाल ही में धौलावीरा को, धौलावीरा को हाल ही में विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है? तो स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत उत्तर प्रदेश के द्वारा किया गया है। इसमें महिलाओं का टीकाकरण किया जाएगा। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। बारह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी को विकसित किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है गुजरात। गुजरात राज्य को देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी को विकसित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यूएई ने भारतीय मूल के किस व्यक्ति को अबू धाबी के शीर्ष नागरिक सम्मान से पुरस्कृत किया है? तो इसका सही आंसर है यूसुफ अली को। यूएई ने भारतीय मूल के जो हैं यूसुफ अली, उन्हें अबू धाबी के शीर्ष नागरिक सम्मान से पुरस्कृत किया है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने जानवरों के लिए दुनिया का पहला कोरोना वैक्सीन तैयार किया है? तो इसे रूस ने किया है। रूस ने जानवरों के लिए पहला कोरोना वैक्सीन तैयार किया है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, तिरानवा ऑस्कर अवार्ड 2021 के दौरान बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो तिरानवा ऑस्कर अवार्ड 2021 के दौरान बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है, वो दिया गया है नोमैडलैंड को। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। तिरानवा ऑस्कर अवार्ड नोमैडलैंड को बेस्ट फिल्म अवार्ड के रूप में दिया गया है।
सोलह नंबर क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2021 की परेड में किस देश के सैनिक दस्ते को शामिल किया गया? तो इसका सही आंसर है option number C, Bangladesh. Bangladesh के सैनिक दस्ते को शामिल किया गया था परेड में। अगला क्वेश्चन है 21 मार्च को मनाए गए विश्व वन दिवस का थीम क्या था? तो 21 21 मार्च को हमारा वन दिवस दिवस मनाया जाता है, हम लोग वन दिवस के रूप में मनाते हैं। तो 2021 का थीम पूछा जा रहा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, forest restoration a path to recovery and well being. क्या थीम है? Forest restoration restoration a path to recovery and well being, option C हो जाएगा। 18 नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2021 में प्रकाशित प्रकाशित पुस्तक माई एक्सपेरिमेंट विथ साइलेंस के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Sameer Soni. My experiment with silence पुस्तक के लेखक कौन है? समीर सोनी, ऑप्शन ए हो जाएगा। देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क किस राज्य में बनाया गया? तो मध्य प्रदेश में देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क बनाया गया है। कहाँ? मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है कि जनवरी 2021 में भारत ने किस देश के साथ सौर ऊर्जा के क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उज्बेकिस्तान के साथ जनवरी 2021 में भारत ने सौर ऊर्जा के क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है उज्बेकिस्तान के साथ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राजधानी किस राजधान राज, राजस्थानी लेखक को बिहारी पुरस्कार 2020 प्रदान करने की घोषणा की गई है? राजस्थानी लेखक हैं जिन्हें बिहारी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, वो कौन है? तो वो है मोहन कृष्ण बोहरा, ऑप्शन बी। यह एक राजस्थानी लेखक है जिन्हें बिहारी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में धसान किस राज्य में धसान नदी पर अर्जुन सिंघाई परियोजना का निर्माण किया गया है? तो इसका सही आंसर उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में धसान नदी पर अर्जुन सिंह सिंचाई परियोजना का निर्माण किया गया है। अर्जुन सिंचाई परियोजना का निर्माण कहाँ किया गया है? उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, दिव्यांगजनों को इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी समस्याओं के समाधान हेतु सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो सुगम्य भारत ऐप जो है दिव्यांग दिव्यांगजनों को इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी समस्याओं को समाधान हेतु सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है सुगम्य भारत ऐप को।
अगला है I A sorry I Q air संस्था द्वारा जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020 के अनुसार दुनिया के सर्वाधिक प्रदूषित शहर में नई दिल्ली का स्थान क्या है? तो I Q air संस्था द्वारा जारी किया गया है रिपोर्ट, उसके अनुसार 2020 में जो नई दिल्ली को प्रदूषित शहर घोषित किया गया है उसका स्थान कैमा है। तो ये जो है दसवां स्थान मिला है दिल्ली राजधानी को। कैमा स्थान मिला है, सबसे प्रदूषित शहर में दसवां स्थान मिला है। अगला क्वेश्चन है, एक मार्च से सात मार्च 2021 के बीच अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये ऋषिकेश में किया गया है। 25 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर। एक मार्च से सात मार्च 2021 के बीच अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन किया गया है, वो ऋषिकेश में किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 26 नंबर, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य में वेनेडियम के भंडार की खोज की है? तो वेनेडियम की भंडार का जो खोज किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार राज्य अरुणाचल राज्य में वेनेडियम के भंडार की खोज की गई है। कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने नई पर्यटन नीति 2021 से 25 की घोषणा की है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। गुजरात राज्य सरकार ने नई पर्यटन नीति 2021 से 25 की घोषणा की है, गुजरात राज्य सरकार ने। भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा का परिचालन किस राज्य में किया गया? तो इसका सही आंसर है हरियाणा। भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा का परिचालन हरियाणा राज्य में किया गया है, ऑप्शन डी हो जाएगा। उनतीस नंबर, भारत द्वारा प्रारंभ की गई वैक्सीन मैत्री पहल का उद्देश्य है। तो भारत के द्वारा जो वैक्सीन है मैत्री, उसका क्या पहल है वो पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर है पड़ोसी देशों को कोविड नाइन्टीन टीके को उपलब्ध कराना। मैत्री जो है वो उसका उद्देश्य है कि पड़ोसी देश जो है हमारे भारत के, उन्हें कोविड नाइन्टीन के टीके को उपलब्ध कराना। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। तीस नंबर क्वेश्चन थोड़ा छोटा कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सितंबर 2021 में आयोजित विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आयोजन अमेरिका के साउथ डकोटा में किया गया और इसमें भारत ने कुल तीन रजत पदक जीते। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो, दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है, बिल्कुल सही है। भारत इसमें तीन रजत पदक जीता है और इसका आयोजन अमेरिका के साउथ डकोटा में किया गया है विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप का। अगला क्वेश्चन इकतीस नंबर देखते हैं। भारत ने किस देश के साथ मिलकर वर्ष 2021 को पर्यावरण वर्ष के रूप में मनाने की का निर्णय लिया है? तो इसका सही आंसर है फ्रांस। फ्रांस ने, भारत ने फ्रांस के साथ मिलकर 2021 को पर्यावरण वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है, भारत और फ्रांस मिलकर।
पर्यावरण वर्ष के रूप में। अक्टूबर 2021 में अरब सागर में आए चक्रवात शाहीन का नामकरण किस देश द्वारा किया गया है? तो कतर के द्वारा इसका नामकरण किया गया है। अक्टूबर 2021 में अरब सागर में एक चक्रवात आया था जिसका नाम शाहीन था, उसका नामकरण कतर के द्वारा किया गया। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, शोभा मंडल को किस महारत्न कंपनी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो इसका सही आंसर है option number C, SAIL. Shobha Mandal को सेल के महारत्न सेल जो महारत्न कंपनी है उसके अध्यक्ष के रूप में चुना गया है शोभा मंडल को। सेल एस से सेल होता है और इनका नाम भी एस से ही स्टार्ट है, तो शोभा। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में किस देश ने चालक रहित लड़ाकू विमान बनाने की घोषणा की है? तो चालक रहित लड़ाकू विमान बनाने की घोषणा की है जापान ने। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में किस देश ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? तो मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है कजाकिस्तान ने। जनवरी 2021 में कजाकिस्तान ने मृत्युदंड को क्या किया है? समाप्त कर दिया है। अगला 26 मार्च 2021 को इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन किया कहाँ किया गया? तो इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। 26 मार्च 2021 को इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया। अगला क्वेश्चन है, पाक भारत पाक युद्ध 1971 की स्वर्ण जयंती को चिन्हित करने के लिए भारतीय सेना द्वारा किस शहर में विजय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता में। भारत और पाक युद्ध जो 1971 में हुआ था उसकी स्वर्ण जयंती को चिन्हित करने के लिए भारतीय सेना द्वारा विजय सांस्कृतिक महोत्सव कोलकाता में आयोजन किया गया इसका। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई द्वारा किस भारतीय रेसलर को हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल किया गया? तो इसका सही आंसर है द ग्रेट खली को। डब्ल्यू डब्ल्यू ई द्वारा भारतीय रेसलर को हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल किया गया है द ग्रेट खली को। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, विजय हजारे ट्रॉफी 2021 किस टीम ने जीता है? तो विजय हजारे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई ने। विजय हजारे ट्रॉफी को किसने जीता है? मुंबई ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ द्वारा विकसित सिंधु नेत्रा उपग्रह को इसरो द्वारा किस स्थान से लॉन्च किया गया? तो डीआरडीओ के द्वारा जो विकसित किया गया है सिंधु नेत्रा उपग्रह, उसको किस स्थान से लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा? तो इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश के द्वारा सिंधु नेत्रा उपग्रह को इसरो द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण मंत्री जो भूपेंद्र यादव है, उन्होंने आर्द्रभूमि से संबंधित सूचनाओं उपलब्ध कराने के लिए किस प्रोटोकॉल को लॉन्च किया है? तो पर्यावरण मंत्री अभी फिलहाल में कौन है ये भी याद रख लेंगे, इससे एक ये क्वेश्चन भी बन जाएगा। तो भूपेंद्र यादव हैं। और आर्द्रभूमि आर्द्रभूमि से संबंधित सूचनाओं उपलब्ध कराने के लिए किस प्रोटोकॉल का लॉन्च, किस प्रोटोकॉल को लॉन्च किए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुदर्शन, ऑप्शन एक मिनट, इसका आंसर हो जाएगा बी सही, wetland of India, wetland of India. ये वेटलैंड ऑफ इंडिया जो है वो आर्द्रभूमि से संबंधित सूचना उपलब्ध कराने के लिए इस प्रोटोकॉल का लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? पर्यावरण मंत्री के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल के 12 वर्षीय शतरंज खिलाड़ी दुनिया के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, वो कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Abhimanyu Mishra जो हैं वो भारतीय मूल के हैं और केवल 12 वर्ष के हैं, वो यानी कि सबसे कम उम्र के हैं जो शतरंज खिलाड़ी हैं और दुनिया के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं अभिमन्यु मिश्रा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, फरवरी 2021 में एशिया के सबसे बड़े एयर शो एयरो इंडिया 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर है बेंगलुरु में एशिया के सबसे बड़े एयर शो एयरो इंडिया 2021 का आयोजन बेंगलुरु में किया गया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित कथन क्या है? वैश्विक बौद्ध सम्मेलन के पहले संस्करण का आयोजन नवंबर 2021 भारत में किया जाएगा और इस सम्मेलन का विषय बौद्ध धर्म में साहित्य होगा, बौद्ध धर्म में साहित्य होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये दोनों कथन जो है बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, किस देश की पर्वतारोही तशांग इन हंग ने दुनिया के सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हांगकांग की है तसांग यन हंग ने यह दुनिया की सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड बनाया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 46 नंबर, किस राज्य की पुलिस ने कोविड 19 मरीजों को आवश्यक सामग्री की पूर्ति हेतु मिशन हौसला की शुरुआत की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड के द्वारा, उत्तराखंड पुलिस के द्वारा कोविड 19 मरीजों को आवश्यक सामग्री की पूर्ति हेतु मिशन हौसला का शुरुआत किया गया है। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर, केरल के ट्यूबर मैन कहे जाने वाले किस व्यक्ति को व्यक्तिगत श्रेणी में भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? इसका सही आंसर है सांची एन एम को, जो ये केरल की हैं और यह ट्यूबर मैन कहे जाने वाले व्यक्तिगत श्रेणी में भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है सांची एन एम को। निम्नलिखित में से किस संगठन ने श्वास नामक ऑक्सीजन कंटेनर विकसित किया है? कंटेनर होना चाहिए यहाँ पे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फोर्टी एट का आंसर होना चाहिए सी, इसरो के द्वारा। किसके द्वारा? इसरो के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 में किस राज्य में सूर्यधार झील का उद्घाटन किया गया? तो सूर्यधार झील का उद्घाटन किया गया उत्तराखंड में। सूर्यधार झील का 2020 में उत्तराखंड में उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो लास्ट है हमारा, 2020-21 का आर्थिक सर्वेक्षण किसे समर्पित है? तो इसका सही आंसर है option number D, corona warriors को समर्पित है। 2020-21 का जो आर्थिक सर्वेक्षण हुआ है। तो ये था हमारा 50 क्वेश्चन जो प्रैक्टिस शीट 11 यहीं पे कंप्लीट हो गया। अगला प्रैक्टिस शीट हमारा 12 होगा, जिसके साथ हम मिलेंगे आप लोगों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।